नमस्कार दोस्तों, बॉलीवुड में अक्सर बड़े नामों की चर्चा होती है। मीडिया, सोशल मीडिया में उन्हीं के नाम का जिक्र होता है, क्योंकि बड़े और फेमस नामों से न्यूज़ चैनल वालों को टीआरपी मिलती है। लेकिन यहाँ कुछ छोटे कलाकार भी होते हैं जो कई कई सालों से बॉलीवुड में पर्दे के पीछे चोरी चोरी मेहनत करते हैं। मैं भी कई बड़े नामों पर वीडियोस बना चुका हूँ, लेकिन छोटे नामों को साथ लेकर भी चलना उतना ही ज़रूरी है। किसी के साथ में भेदभाव नहीं करना चाहिए, समानता का अधिकार सब में बराबर बंटना ज़रूरी है। आज मैं जिसकी कहानी लेकर आया हूँ, ये वैसे तो 26 सालों से बॉलीवुड में काम कर रही हैं, लेकिन ये अपने काम की वजह से कम और विवादों की वजह से ज़्यादा चर्चा में रहती हैं। ये एक्ट्रेस है डॉली बिंद्रा। डॉली बिंद्रा उन्नीस सौ छियानवे से ही बॉलीवुड में काम कर रही हैं, लेकिन मजाल है कि इसका एक भी रोल ऐसा हो जिसकी तारीफ हुई हो। ये इसने पूरा पूरा ख्याल रखा है कि इसके किसी भी रोल की गलती से भी तारीफ ना हो जाए। लेकिन विवाद इतने कर रखे हैं कि अगर इसे सेकंड जनरेशन राखी सावंत बोला जाए तो गलत नहीं होगा। डॉली बिंद्रा का जन्म हुआ था 20 जनवरी 1968 को पंजाब में। कहीं-कहीं इसके जो जन्म का साल है वो 1970 भी लिखा हुआ है। डॉली के पिता एक बहुत ही गरीब फैमिली से बिलोंग करते थे। 18-19 साल की एज में ही घर में कच्ची शराब का बिजनेस शुरू कर दिया था और सप्लाई करने लगे थे। पुराने समय में कच्ची शराब का व्यापार काफ़ी बड़े लेवल पर होता था। लोग घरों में ही कच्ची शराब की भट्टी लगा के शराब का अवैध धंधा करना शुरू कर देते थे। हालांकि ये आज भी गांव देहात में काम होते हैं, लेकिन इस पर अब जो है बहुत ज़्यादा सख्ती है, तो लोग बहुत छिपकर करते हैं। लेकिन पहले के समय में ये काम इतने छिपकर नहीं होते थे और खुलेआम होते थे। डॉली के फादर ने शराब के काम को बढ़ाना शुरू किया तो पैसे आने शुरू हो गए। फिर शादी हुई और बीवी के साथ में शराब के काम को आगे बढ़ाने लगे। डॉली बिंद्रा टोटल चार भाई बहन हैं। डॉली के घर का माहौल इलीगल एक्टिविटीज़ से भरा हुआ था, तो बच्चों की पढ़ाई पर बहुत ज़्यादा फोकस नहीं हुआ। खुद डॉली ने जो है टेंथ क्लास तक की ही पढ़ाई की है। साल 1990 के आसपास पुलिस ने कच्ची शराब के अवैध कामों पर बहुत ज़्यादा सख्ती दिखानी शुरू कर दी थी, क्योंकि कच्ची शराब से आए दिन जो है लोगों की जान जा रही थी। उस समय डॉली के माता-पिता को भी गिरफ्तार किया गया था। जेल से छूटे तो पंजाब से मुंबई शिफ्ट हो गए, क्योंकि पंजाब में पुलिस बार-बार उन्हें तंग करने लगी थी। मुंबई आकर डॉली को एक्टिंग का कीड़ा काटा और फिल्मों में कैरियर बनाने की ठान ली। परिवार तो वैसे ही बहुत महान था, तो फिल्मों में कैरियर बनाने का किसी ने कोई विरोध नहीं किया। अलग-अलग जगह ऑडिशन दिए और एक साल के बाद साल उन्नीस सौ छियानवे में डॉली को पहली फिल्म मिली। फिल्म का नाम था खिलाड़ियों का खिलाड़ी। इस फिल्म में अक्षय कुमार, रेखा और रवीना टंडन लीड रोल में थे। डॉली का इसमें बहुत छोटा सा रोल था। इसके बाद सनी देओल की अजय नाम की मूवी में एक छोटा रोल और मिला, लेकिन इसके बाद तीन साल तक डॉली को किसी भी तरह का कोई रोल नहीं मिला। कोई इंसान बॉलीवुड में काम करने जाए और उसे वहाँ सालों साल काम ना मिले या एक दो रोल करने के बाद में कोई काम उसे कई साल तक ना मिले, तो वहाँ पर सर्वाइव करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, खासकर तब जब इंसान किसी ऐसे परिवार से बिलोंग करता हो जो उसके खर्चे उठाने में असमर्थ हो।
डॉली का परिवार भी इतना रिच नहीं था कि उसको घर बैठे खर्चा चला पाते। यही वजह रही कि डॉली भी दूसरे रास्तों पर चलने लगी। छोटे और फ्लॉप कलाकार बॉलीवुड में इसी वजह से गलत कामों में पड़ते चले जाते हैं, क्योंकि उन्हें वहाँ पर हर हाल में सरवाइव करना होता है। डॉली भी उन दिनों सेक्स रैकेट का हिस्सा बनी और ये भी कहा जाता है कि डॉली के संबंध कई बड़े फिल्म मेकर्स के साथ में थे जो इस काम में डॉली की हेल्प करते थे। रैकेट से जुड़ने के साथ ही डॉली फिल्मों में भी ट्राई करने लगी थी और अगली फिल्म मिली साल 1999 में। फिल्म का नाम था जानवर। इसमें डॉली ने जो है करिश्मा कपूर की दोस्त का रोल प्ले किया था। डॉली आपको आज भले ही पानी का जहाज जैसी दिखती हो, लेकिन ये हमेशा से ऐसी नहीं दिखती थी। शुरुआती समय में डॉली काफ़ी मेंटेन तो थी ही, बल्कि काफ़ी स्टाइलिश भी थी, इसलिए बॉलीवुड में टिके रहना इसके लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं था। डॉली ने हालांकि बड़े-बड़े एक्टर्स के साथ में काम किया है, लेकिन वह साल में एक दो फिल्में में ही नज़र आ पाती थी और उनमें भी इसका जो रोल था वो बहुत ही छोटा होता था। डॉली को इन रोल से कोई खास पहचान कभी नहीं मिल पाई। डॉली ने बॉबी देओल की बिच्छू, अक्षय कुमार के साथ जानवर और खिलाड़ी 420 और इसके अलावा गदर, यादें, तलाश, हाँ मैंने भी प्यार किया है, अजब प्रेम की गजब कहानी और जो बोले सोनिहाल जैसी बड़ी फिल्मों में छोटे-छोटे रोल प्ले किए हैं। आखिरी बार डॉली का चांद जैसा मुखड़ा चुलमान दादू की दबंग थ्री में दिखाई दिया था। इसके बाद से वो अभी तक पूरी तरह से गायब है। डॉली साल में इक्का दुक्का फिल्म कर रही थी, लेकिन उसे पहचान कभी नहीं मिल पाई, इसलिए उसने विवादों में रहना शुरू कर दिया। कभी पब्लिक में चिल्लाना, कभी पड़ोसियों को गाली देना, गाली गलौज करना, लड़ना झगड़ना, तो मीडिया वालों पर चीखना, ये इसके फेमस काम है। डॉली के इसी टैलेंट को देखते हुए साल 2010-11 में इसे जो है लुक्के व अय्याश लोगों के फेमस शो बिग बॉस से बुलावा आ गया। बिग बॉस का वो फोर्थ सीजन था। इसमें डॉली के साथ में अस्मित पटेल, मनोज तिवारी, राहुल भट्ट, श्वेता तिवारी और पाकिस्तानी राखी सावंत, वीणा मलिक जैसे आइटम डॉली के साथ में घर में मौजूद थे। डॉली इसमें वाइल्ड कार्ड एंट्री थी, तो डॉली को लगा कि कैसे भी करके ज़्यादा से ज़्यादा फुटेज लेनी है और डॉली ने इसके बाद जो गोबर करना शुरू किया वो एक अलग ही लेवल का रायता था। कैमरे पर चीखना चिल्लाना, गाली गलौज करना और खाने के एक अंडे के लिए मनोज तिवारी के अंडे फोड़ने को तैयार हो जाना, मतलब पूरे घर में डॉली बिंद्रा ने हाहाकार मचा दिया था। बिग बॉस में डॉली और श्वेता तिवारी का झगड़ा भी बहुत ज़्यादा फेमस रहा था। मनोज तिवारी के साथ तो डॉली ने जो किया वो सोच के मनोज तिवारी आज भी अकेले बंद कमरे में रोता होगा। इसके अलावा अस्मित पटेल पर तो डॉली ने कई पर्सनल कमेंट किए थे और इन दोनों का झगड़ा भी बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा था। डॉली बिंद्रा, राखी सावंत, पूनम पांडे, अर्शी खान, उर्फी जावेद, ये ऐसी फिल्म है जिनमें टैलेंट के नाम पर मुंह से गोबर करने के अलावा कपड़े निकालना और इसके अलावा कुछ नहीं आता। ये सब के सब बिना काम के सालों साल से इंडस्ट्री में टिकी हुई है, क्योंकि ये पर्दे के पीछे बहुत मेहनत करती है जो सामने नहीं आ पाता है।
पर्दे के पीछे की मेहनत से पैसा तो बहुत आ जाता है, लेकिन शोहरत नहीं मिल पाती है। उसके लिए ये लोग जो है विवाद करना शुरू कर देती हैं, उल्टे सीधे बयान देना, छोटे कपड़े पहनना, उल्टे सीधे कपड़े पहनना, ताकि मीडिया की चर्चा में बनी रहे। साल 2014 में डॉली पर अपनी सोसाइटी के मेंबर्स को गाली देने और मारपीट करने का आरोप लगा था। इसके अलावा जिम के एक एम्प्लॉय को भी जो है इसने धमकी दी और धक्का मुक्की करने का इस पर आरोप लगा। डॉली बिंद्रा और राधे माँ का याराना एक समय पर बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता था। डॉली हर जगह राधे माँ की भक्त बनकर उसका गुणगान करती थी। राधे माँ, जिसका नाम है सुखविंदर कौर, और स्वयं घोषित देवी का अवतार है वो, उसने खुद को ही घोषित किया हुआ है। मैंने सुखविंदर कौर उर्फ राधे माँ पर डिटेल में वीडियो बनाई हुई है, आप चाहे तो सुखविंदर कौर के बलात्कारों के बारे में, सॉरी चमत्कारों के बारे में उस वीडियो से जान सकते हैं। मैं राधे माँ नहीं बोलूँगा, मैं सुखविंदर कौर बोलूँगा, क्योंकि इसका असली नाम वही है। डॉली बिंद्रा और सुखविंदर एक समय बहुत खास थी। डॉली 24 घंटे और सातों दिन सुखविंदर के साथ में रहती थी और ये कई सालों तक एक साथ रही। लेकिन साल 2015 में डॉली ने सुखविंदर पर शारीरिक शोषण के आरोप लगाए। डॉली ने कहा कि सुखविंदर उर्फ राधे माँ ने उससे किसी अनजान व्यक्ति के साथ में सेक्स करने को कहा और बदले में पैसे देने की बात कही। डॉली ने अपने आरोपों में कहा कि पंजाब पुलिस के एक बड़े अफसर के घर में कुछ महिलाओं और कुछ आदमियों ने उसका यौन शोषण किया था। उस समय ये मामला काफ़ी ज़्यादा मीडिया में सुर्खियां बन चुका था। डॉली ने कई बार मीडिया में खुलकर कहा कि सुखविंदर कौर उर्फ राधे माँ सेक्स रैकेट चलाती है और उसके सेक्स रैकेट में कई टीवी एक्ट्रेस के साथ में बॉलीवुड की एक्ट्रेस भी शामिल हैं, जो देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी बुकिंग पर भेजी जाती है और बदले में उन्हें लाखों रुपए मिलते हैं। डॉली बिंद्रा ने सुखविंदर कौर की पोल तो खोल दी थी, लेकिन उसने कभी भी ये नहीं बताया कि जब वो इतने सालों से दिन रात उसके घर में उसके साथ में रहती थी, क्या तब उसे ये चीज़ें पता नहीं चल पाई थी कि यहाँ पर सेक्स रैकेट चलता है या लड़कियाँ सप्लाई होती है। इतने सालों के बाद अचानक से कैसे इसको सब पता चला और कैसे अचानक से उसने मीडिया में आके पोल खोल दी। डॉली ने सुखविंदर के खास आदमी टल्ली बाबा पर भी गंभीर आरोप लगाए थे। डॉली ने कहा कि टल्ली बाबा पिछले एक साल से उसको धोखे से नशे में करके उसकी सर्विस करता था। डॉली ने कहा कि सुखविंदर कौर के सेक्स रैकेट को टल्ली बाबा ही हैंडल करता है। उस समय ये मुद्दा काफ़ी चर्चा में रहा था, लेकिन आपको पता ही है हमारे देश का कानून और कानून चलाने वाले कितने दयालु स्वभाव के हैं, इसलिए ना तो सुखविंदर कौर का कुछ हुआ ना टल्ली बाबा की टुल्ली उखड़ी। बेचारी डॉली बिंद्रा आरोप लगाती रह गई। वैसे डॉली ने कहा था कि टल्ली बाबा उसका एक साल से नशे की हालत में पोस्टमार्टम कर रहा है, तो डॉली एक साल से चुप क्यों थी?
पहली बार में उसने आवाज़ क्यों नहीं उठाई? एक साल तक फ्री में सर्विस क्यों करवाई? मतलब ये लोग कुछ भी सोचते हैं और मीडिया में आके हक देते हैं। जैसे बाकी जनता तो फुद्दू बैठी है और इनकी बातों पर आंख बंद करके यकीन कर लेगी। दरअसल डॉली खुद सुखविंदर कौर के रैकेट का एक्टिव मेंबर रही है। कई साल तक दोनों साथ में रही, साथ में काम किया, देश विदेश में सब जगह मिलकर इन लोगों ने एग्जाम दिए। सुखविंदर कौर हेड थी और वो रैकेट को ऑपरेट करती थी। डॉली मेंबर थी, वो सर्विस देती थी। जो अमाउंट मिलता था उसमें इन दोनों का आपस में शेयर होता था। और डॉली बिंद्रा जैसी बहुत सारी एक्ट्रेस, बहुत सारी छोटी एक्ट्रेस सुखविंदर कौर के रैकेट का हिस्सा रही हैं। लेकिन बाद में इन दोनों के बीच में कोई डिस्प्यूट हो गया था, जिसकी वजह से इसने सुखविंदर की बातें बाहर मीडिया में फैला दी। इसे लगा कि मीडिया में ऐसे बयान देने से इसे पॉपुलैरिटी तो मिलेगी ही, बल्कि ये खुद भी शरीफ बन जाएगी। डॉली के पंगे समय समय पर सामने आते रहे हैं। डॉली ने एक बार श्वेता तिवारी के एक्स हस्बैंड राजा चौधरी पर भी आरोप लगाया था कि राजा चौधरी ने एक पार्टी में उसे पीछे से आके बाहों में भर लिया और उसे किस करने लगा। इसके बाद डॉली ने राजा के खिलाफ केस दर्ज करवाया था और बात जो है कोर्ट तक पहुंच गई थी। लेकिन राजा चौधरी का अलग ही कहना था। राजा ने कहा कि वह और डॉली एक बहुत अच्छा रिलेशन मेंटेन करते हैं और हम बंद कमरे में एक दूसरे के साथ में काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट हैं, लेकिन मैंने उसे पार्टी में सबके सामने किस कर लिया तो मैं गलत हो गया। वही काम जब मैं बंद कमरे में करता हूं तो डॉली खुश होती है। दरअसल डॉली एक्टिंग में तो कभी ऐसा कोई काम कर नहीं पाई जिससे उसकी तारीफ हो या जिससे उसके काम की सराहना हो, तो वो पहले कर्म करती है, फिर उसे मीडिया के सामने उड़ेल देती है ताकि उसे जो है थोड़ी बहुत पब्लिसिटी मिल जाए। डॉली ने बिजनेसमैन कैजाद किरमानी के साथ में शादी की है। अब डॉली बॉलीवुड से पूरी तरह से गायब हो चुकी है। डॉली बिंद्रा आज भले ही चर्चा में ना रहती हो, लेकिन बॉलीवुड के विवादों में इसका नाम हमेशा सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा। डॉली बिंद्रा हो या इसके जैसी फ्लॉप एक्ट्रेस, वो सिर्फ विवाद पैदा करके ही चर्चाओं में बने रहना चाहती है, क्योंकि इन्हें पता है कि ये एक्टिंग में तो कुछ कर नहीं सकती और जो पर्दे के पीछे करती हैं उसे मीडिया में बता नहीं सकती, इसलिए ये विवादों के सहारे ही शोहरत पाने की कोशिश करती रहती हैं। डॉली बिंद्रा की इस कहानी में इतना ही। जल्दी मिलता हूँ अगली वीडियो में। जय हिंद।